नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है। स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। जैसे अभी एक न्यूज़ आई थी कि अभी एसजीपीसी यानी शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने एक एनिवर्सरी ऑब्जर्व करने की घोषणा की थी फोर्थ ऑफ जुलाई को। तो ये एनिवर्सरी फोर्थ ऑफ जुलाई 1955 में हुए किसी ऐसे इंसिडेंट के लिए करने की एक एक ऑब्जर्व करने की घोषणा यहाँ पे की गई थी। कहा जाता है कि उस समय punjabi या Punjab Suba Movement की जो डिमांड थी वो पीक पे थी और 4 जुलाई को कुछ ऐसा हुआ था जिससे ये एक एक कंट्रोवर्सी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। इनफैक्ट ये भी कहा जा रहा है कि पहली बार अखंड, पहली बार आप देखेंगे कि इस गोल्डन टेम्पल में जो इंपॉर्टेंट रिलीजियस प्लेस है सिख के लिए, मुगल रूल खत्म होने के बाद कोई पुलिस फोर्स वहां पे आई है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, जानेंगे क्या है punjabi suba movement, क्या एग्जैक्टली हुआ था और कैसे क्रिएशन हुआ था punjab स्टेट का। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे फोर्थ ऑफ जुलाई 1955 को पुलिस जो है वो गोल्डन टेम्पल के जो, जो सेक्रेड श्राइन है वहाँ पे एंटर कर गई थी और वहाँ पे उन्होंने punjabi suba morcha के कई लोगों को मार दिया था और कई कई सारे सिख जो हैं इस यहाँ पे इंजर भी हुए थे। ये कहा जा रहा है, एसजीपीसी का कहना है कि ये पहली बार ऐसा हुआ, इससे पहले कोई भी पुलिस या कोई भी इस तरह की मिलिट्री फोर्स उस सेक्रेड श्राइन में नहीं आ पाई थी और इससे पहले जब हुआ था वो मुगल्स के टाइम पे हुआ था और 1955 में जो हुआ है वो भी एक तरह से काफ़ी ज़्यादा वॉयलेंट एक्ट था पुलिस के लिए और काफ़ी ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन हुआ था, कई लोगों की डेथ हुई थी और कंडेमनेबल एक्ट उन्होंने यहाँ पे उसको बताया है। 4 जुलाई 1955 के बाद पहली बार इसके लिए एक एनिवर्सरी जो है ऑब्जर्व करने की बात की जा रही है। अब जैसे जैसे आप देख रहे हैं कि आगे जाके इलेक्शंस आ रहे हैं, इलेक्शन में चर्चाओं के जो, जो मुद्दे हैं वो इस तरह के गर्म होते जा रहे हैं, तो ऐसे में कुछ ऐसे इंसिडेंट्स जो काफ़ी पहले हुए थे उनको वापस से लाया जा रहा है। तो हमारे लिए यहाँ पे जानना ज़रूरी है कि क्या था punjabi suba movement और कैसे punjab का क्रिएशन देखा गया था। आप studyiq पे विभिन्न माध्यमों से हमसे जुड़ सकते हैं। मेरे जितने भी वीडियोस आते हैं इन सबके पीडीएफ आप अपने टेलीग्राम चैनल @KapilLive से डाउनलोड कर सकते हैं। आप मुझे @KapilSikka ट्विटर हैंडल पे भी फॉलो कर सकते हैं। देखो, बात चल होगी यहाँ पे पोस्ट इंडिपेंडेंस से पहले की। तो आप देखेंगे कि 1920 में एक एनुअल ओपन सेशन हुआ था जिसमें कांग्रेस ने उस समय जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी उसने ये प्रॉमिस किया था कि जब हम आज़ाद हो जाएंगे तो लिंग्विस्टिक बेसिस पे हम राज्यों का गठन करेंगे, यानी जो स्टेट्स क्रिएट किए जाएंगे इंडिपेंडेंट इंडिया में वो लिंग्विस्टिक बेसिस पे यानी लैंग्वेज के आधार पे किए जाएंगे। इसी प्रॉमिस को मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट 1928 में भी फाइनली अकोमोडेट किया गया था। अब जैसे ही इंडिपेंडेंस होती है ऐसे ही punjab जो एक punjabi स्पीकिंग डोमिनेंट एरिया है उसके साथ हमने काफ़ी ज़्यादा क्राइसिस देखा। 1947 में उसका पार्टीशन हुआ ईस्ट punjab वेस्ट punjab में। वेस्ट punjab पाकिस्तान के पास चला गया। जो punjabi स्पीकिंग लोग थे जो इंडिया में रहना चाहते थे, जो सिख कम्युनिटी थी वो भारत में रह गई। अब ऐसे में क्योंकि 1928 में एक डिमांड आ गई थी या फिर आप कह सकते हैं एक प्रॉमिस आ गया था कांग्रेस के एंड से कि हम लिंग्विस्टिक के लिंग्विस्टिक ग्राउंड्स पे यानी लैंग्वेज के आधार पे स्टेट्स क्रिएट करेंगे। तो अब अकालीज ने इंडिपेंडेंट इंडिया में कांग्रेस से यानी नेहरू गवर्नमेंट से ये डिमांड करने शुरू कर दी कि आपने कहा था कि जब भारत आज़ाद होगा तो हमें एक इंडिपेंडेंट स्टेट मिलेगा। इंडिपेंडेंट मतलब हमारा अपना राज्य होगा, भारत का ही पार्ट होगा, अपना हमारा punjabi राज्य होगा। और इसी से दोबारा से स्टार्ट हुई Punjab सूबा की डिमांड। तो कहा जाता है punjabi सूबा या Punjab सूबा की डिमांड, सूबा मतलब एक राज्य, इसकी डिमांड जो है नेहरू गवर्नमेंट के सामने रखी जाने लगी। अब इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट लीडर हुआ करते थे मास्टर तारा सिंह। मास्टर तारा सिंह चाह रहे थे कि कांग्रेस जो है वो एक सिख होमलैंड हमें दे दे, लेकिन इसको रेजिस्ट किया जा रहा था। अकाली जो है इस डिमांड को बढ़ाते गए और बहुत जल्द आप देखेंगे कि Punjab में नाइनटीन फिफ्टीज़ के Punjab में इसके लिए जो डिमांड है वो वायलेंट होती गई, नारे लगते गए कि हमें बहुत ज़रूरी है, हमें ये जो Punjab स्टेट है ये चाहिए। उस समय हिमाचल, हरियाणा, Punjab, हिमाचल के कुछ पार्ट्स, हरियाणा और Punjab मिलके एक स्टेट बना था पोस्ट इंडिपेंडेंस। अब यहाँ पे Punjab ने अपनी इंडिपेंडेंस की डिमांड फर्दर इंक्रीज कर दी और जैसे ही आपने देखा 1952-53 में बाकी स्टेट्स, आंध्रा की, विशाल आंध्रा की डिमांड बढ़ी, सदर्न स्टेट्स के क्रिएशन की डिमांड बढ़ी, गुजरात और बॉम्बे की क्रिएशन की डिमांड बढ़ी, तो ऐसे में Punjab को भी लगा या शिरोमणि अकाली दल को भी लगा कि हमें भी punjabi सूबा जो एक punjabi स्पीकिंग स्टेट है वो मिलना चाहिए। बाकी इसके अपोजिशन बहुत थे, इसके अपोजिशन कहा जाता है दोनों साइड से थे। जनसंघ भी इसको अपोज करती थी कि इस तरह के Punjab स्टेट नहीं क्रिएट होना चाहिए। कांग्रेस तो अपोज कर ही रही थी कि इस तरह के अगर हम स्टेट्स की डिमांड मानने लग जाएं तो फिर हर लैंग्वेज पे, छोटी छोटी लैंग्वेज पे लोग स्टेट मांगने लगेंगे। अब यहाँ पे देखिए कि नाइनटीन फिफ्टीज़ में स्लोगन्स कौन से आने लगे। स्लोगन ये हुआ कि punjabi सूबा अमर रहे और महापंजाब की बातें होने लगी कि ये जो punjabi स्पीकिंग एरियाज हैं, जिसमें कुछ एरियाज आप देखेंगे चले जाते हैं हिमाचल के पास, ऊना जैसे जो एरियाज हैं, उसके बाद कुछ जो नॉर्दर्न हरियाणा के पार्ट हैं, ये सब मिलके एक Punjab, एक महापंजाब का गठन होना चाहिए। 1955 में जो अमृतसर के डीसी थे उनको लगा कि इस तरह के स्लोगन से काफ़ी ज़्यादा लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, तो उन्होंने punjabi सूबा और महापंजाब जैसे स्लोगन्स को बैन कर दिया। इनफैक्ट ये कहा गया कि जितने भी कि महापंजाब अमर रहे, punjabi सूबा जिंदाबाद, जितने भी ये नारे हैं ये सब अच्छे नहीं हैं अपनी लॉ एंड ऑर्डर के लिए। यानी अगर लोग इस तरह के नारे लगाते रहेंगे तो फिर दोनों तरफ से लॉ एंड ऑर्डर क्राइसिस हो सकती है। एक सेट ऑफ पीपल जो हिंदी स्पीकिंग है वो चाहते हैं कि punjabi सूबा नहीं बनना चाहिए, दूसरा punjabi स्पीकिंग लोग हैं वो चाहते हैं कि punjabi स्पीकिंग सूबा बनना चाहिए। इनफैक्ट यहाँ तक कहने लग गए कि punjabi सूबा सीने विच गोली खावेंगे, मतलब punjabi सूबा के लिए Punjab के लोग कहने लग गए, Punjab की सिख कम्युनिटी कहने लग गए कि इसके लिए we are ready to die. तो ये काफ़ी ज़्यादा लॉ एंड ऑर्डर की क्राइसिस बन गई और इसके लिए सेक्शन 144 भी उस समय लगाया गया था और इस स्लोगन को बैन कर दिया गया था। अब इस स्लोगन को बैन करते ही शिरोमणि अकाली दल को लगा कि ये तो हमारा freedom of speech and expression जो है वो कर्ब किया जा रहा है। शिरोमणि अकाली दल जो है वो मीटिंग्स करने लग गई, जैसा कि आप जानते हैं एक, एक फेमस पॉलिटिकल पार्टी है, वो मीटिंग्स करने लग गई और उन्होंने ये कहा कि हम इस तरह के रिजोल्यूशन की डिमांड करते रहेंगे, लेकिन हाँ नॉन वायलेंस प्रोटेस्ट हम करेंगे सरकार के अगेंस्ट। 10 मई 1955 में उन्होंने इस तरह की डिमांड जो है सरकार के आगे रखनी शुरू कर दी। नॉन वायलेंस प्रोटेस्ट जो है वो उन्होंने शुरू करनी वहाँ पे शुरू कर दी। अब ऐसे में मास्टर तारा सिंह जो इस पूरे के पूरे सिनेरियो को लीड कर रहे थे उन्हें अरेस्ट कर लिया गया और सैड वर्कर्स जो हैं उनको ये बात काफ़ी ख़राब लगी कि हमारे सीनियर लीडर को आपने अरेस्ट कर लिया। मास्टर तारा सिंह की अगर आप बात देखेंगे तो प्रोमिनेंट सिख लीडर हुआ करते थे नाइनटीन फिफ्टीज़ के, S G P, S G P P C यानी शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के चेयरमैन भी रहे हैं, सीनियर लीडर्स में भी रहे हैं और इन्होंने काफ़ी ज़्यादा कांग्रेस के साथ मिलकर कोशिश की कि हम जो है अपना पंजाबी सूबा, एक पंजाबी स्पीकिंग स्टेट जो है वो ले लें। अब ये उस समय नहीं हो पाया, पंजाबी स्पीकिंग स्टेट जो है वो नहीं मिल पाया। ये बस ये चाहते थे कि हमें कोई इंडिपेंडेंट स्टेट नहीं चाहिए, हम भारत का ही पार्ट बन के रहेंगे। पर जैसे आपने आंध्रा क्रिएट करा, जैसे आपने यूनाइटेड प्रोविंस उत्तर प्रदेश क्रिएट किया, बिहार क्रिएट किया, ऐसे ही आप हमारा पंजाब भी बना दो। बस इतनी सी इनकी डिमांड थी और इसके इसको लेके इनको जेल में डाल दिया गया। इनकी जेल में जाते ही जो प्रोटेस्ट है वो वायलेंट होने लग गई और अकाल तख्त साहिब में, यानी जो जो आपके गोल्डन टेम्पल का एक एक सेक्रेड एरिया माना जाता है, वहाँ पे इस तरह के नारे जो हैं लोग लगाने लगे और अल्टीमेटली पुलिस को वहाँ पे अंदर जाके, मतलब पुलिस ने वहाँ पे एक वायलेंट अटैक कर दिया और लोगों को लोगों को इनफैक्ट पुलिस जो है वो बूट्स में, पुलिस जो है वो गन लेके अमृतसर टेम्पल के प्रीमाइसेस में चली गई और इसको काफ़ी अच्छा, इसको बिल्कुल अच्छा उस समय नहीं माना गया। कई जैसे आप लीडर्स देखेंगे वो मान रहे थे कि पंजाबी सूबा दे देना चाहिए। बहुत सारे लीडर्स मान रहे थे कि इस तरह की जो डिमांड्स हैं सूबे की वो बाकी डिमांड्स भी रेज करेंगी। आज पंजाब ये डिमांड कर रहा है, कल हरियाणा में से ये डिमांड आएगी, फिर परसों हिमाचल से डिमांड आएगी, फिर फिर कहीं और से डिमांड आएगी। मतलब देश में सिर्फ स्टेट्स और स्टेट्स ही बनते रहेंगे। तो कितने स्टेट्स हम लिंग्विस्टिक बेसिस पर बनाएंगे? तो इसी के चलते ये जो पूरा का पूरा मूवमेंट है, सरकार इसको सप्रेस करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन ये मूवमेंट जो है वो बढ़ता जा रहा था। चार जुलाई 1955 को कुछ ऐसा हुआ कि पुलिस ने गोल्डन टेम्पल पे अटैक कर दिया और वहाँ पे जो अंदर इस सूबे की डिमांड करने वाले लोग थे, जो एसजीपीसी के मेंबर्स थे, जो अकाली दल के मेंबर्स थे, उनको उनको उसमें से उसमें शूट आउट हुआ, उसमें किलिंग्स हुई और काफ़ी लोग वहाँ पे मरे भी। तो इसी के चलते यहाँ पे देखेंगे कि फाइनली ये एक बहुत ही ज़्यादा क्राइसिस का मुद्दा फोर्थ ऑफ जुलाई 1955 को बन गया। इनफैक्ट कहा जाता है कि पुलिस ने कम्युनिटी किचन तक को कैप्चर कर लिया था, लंगर रोक दिया था, पुलिस यूटेंसिल्स उठा के ले गई थी और और वो किसी भी तरह से गुरुद्वारे को नहीं काम करने दे रहे थे। गुरुद्वारे के जो भी मैनेजमेंट वाले लोग थे, जो प्रीस्ट थे, उन सबको वहाँ से हटने की हटने के लिए पुलिस ने डायरेक्शंस दे दिए थे। तो पुलिस ने टीयर गैस को यूज़ किया परिक्रमा में, पुलिस ने वहाँ पे स्टेप इन किया। तो इसको लेके सिख कम्युनिटी जो है वो खासा नाराज़ हुई और सिख कम्युनिटी को लगा कि इस तरह से आप हमारे हमारे गोल्डन टेम्पल में, हमारी सेक्रेड प्लेस में आप विद बूट्स आके, विद आप सारे गन वगैरह लेके आके आप हमारा जो रिलीजन है या फिर जो हमारे सेक्रेड प्लेस है उसका इन्फ्रिंजमेंट कर रहे हैं। आप देखते हैं कि एक बहुत ही ज़्यादा सेक्रेड प्लेस माना जाता है मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे को, तो इस तरह से यहाँ पे पुलिस एक्शन को एक ख़राब रवैये की तरह लिया गया। कई लोगों को अरेस्ट किया गया, बहुत सारे अरेस्ट हुए। कई लोगों को यहाँ पे आप देखेंगे कि पुलिस ने अरेस्ट करके अंदर डाल दिया। सबसे बड़ी बात है कि तारा सिंह जो है वो भी अरेस्टेड रहे काफ़ी समय तक। इसका स्टेट पॉलिटिक्स पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ। देखो अब ये बात क्यों उठाई जा रही है, अभी तक ये 1955 के बाद से अभी तक ये बात इसलिए नहीं उठाई गई थी क्योंकि लग रहा था कि चीज़ें ख़त्म हो गई हैं, Punjab बन गया है। लेकिन जैसे जैसे इलेक्शन आते हैं ना तो ये मुद्दे फिर से उठाने उठाए जाने लगते हैं। आप इसको देख रहे होगे कि फिर से शिरोमणि अकाली दल जो है वो इसकी बातें कर रही है कि उस समय कांग्रेस को ऐसा नहीं करना चाहिए था, कांग्रेस को ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये एक तरह से आ, <clears throat> कही जा सकती है कि पॉलिटिकल एक एक इसके इम्प्लीकेशंस हो सकते हैं, पॉलिटिकल मोटिवेशंस, ऐसी बातें अब इतने साल बाद उठाने के हो सकते हैं। लेकिन हाँ, क्योंकि हिस्टोरिकल इशू है इसलिए हमें पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली पंजाबी सूबा या Punjab Suba Movement क्या था। शिरोमणि अकाली दल ने इसके लिए इंक्वायरी भी रखने की बात की थी और साथ ही साथ पुलिस एक्शन की का अपोजिशन भी किया था। कुछ लोगों का ये कहना है कि इनफैक्ट 2019 में भी जो बादल हैं वो ये कहते मिले थे कि ये सब जवाहरलाल नेहरू गवर्नमेंट का किया हुआ था, लेकिन तब ये कहा जा रहा है कि जनसंघ भी इसमें बराबर पार्टिसिपेंट था, यानी जनसंघ जो आज बीजेपी का पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो भी नहीं चाहता था, या वहाँ के जो जो जितने भी आर्य समाजी लोग थे वो नहीं चाहते थे कि Punjab एक अलग स्टेट बने। तो इसको हर जगह से ऑपोजिशन मिला। अटल बिहारी वाजपेयी आप देखेंगे, बाकी लोगों ने भी इसको टाइम टू टाइम अपोज किया। इनफैक्ट फाइनली क्या हुआ, इंदिरा गांधी के टाइम पे एक एक पीस अग्रीमेंट आप कह सकते हैं, या फाइनल एक एक कंसिडरेशन देखा गया और Punjab की 1966-67 में क्रिएशन की जो डिमांड है उसको माना गया। मार्च 9, 1966 को ये डिसाइड किया गया कि रीऑर्गेनाइजेशन होगा Punjab का और Punjab जो है उसको अलग कर दिया जाएगा बाकी स्टेट से, मतलब जो टोटल पूरा एरिया है उसमें से punjabi स्पीकिंग स्टेट एरियाज को अलग करके एक अलग स्टेट बनाया जाएगा। इनफैक्ट जनसंघ ने तो इसको अकाली कम्युनलिज्म भी कह दिया था और कहा था ये जो रिलीजन के ग्राउंड्स पे अलग राज्य मांग रहे हैं ये कम्युनलिज्म है। इसको दीनदयाल उपाध्याय ने थियोक्रेटिक स्टेट कहा। सेव हिंदी एजुटेशन चली और ये कहा गया कि Punjab जो है वो अलग से एक स्टेट नहीं बनेगा, जितने यहाँ जितना Punjab पंजाबियों का है उतना ही हिंदी स्पीकिंग लोगों का भी है। तो ये टसल जो था काफ़ी लंबा चला। फाइनली Punjab रीऑर्गेनाइजेशन बिल आता है 1966 में इंदिरा गांधी के टाइम पे, और एक Punjab और हरियाणा अलग अलग स्टेट्स क्रिएट किए जाते हैं। Punjab में से कुछ एरियाज निकाल के हिमाचल को दे दिए गए, Punjab के इस punjabi स्पीकिंग एरियाज को Punjab को दे दिया गया, कुछ पार्ट जो है वो हरियाणा को दे दिया गया और कहा जाता है कि Punjab जो है एक सेवनटीन्थ स्टेट बना इस पूरे एरिया में से। अब कुछ एरियाज हैं आपने हिमाचल को ट्रांसफ़र कर दिए, कुछ एरियाज आपने हरियाणा को दे दिए। एक ये भी बड़ी क्राइसिस है कि <clears throat> जो नॉर्दर्न punjabi स्पीकिंग एरिया है हरियाणा का, वो हरियाणा के पास आ गया, जबकि वो punjab के पास जाना था। तो ये एक बड़ी क्राइसिस आज भी इन दोनों स्टेट्स के बीच में चलती रहती है। आप देखेंगे कि 1966 में जब फाइनली स्टेट का रीऑर्गेनाइजेशन हो भी गया, punjab एक नया स्टेट बन भी गया, फिर भी जो क्राइसिस है वो ख़त्म नहीं हुई। हरियाणा और punjab के वाटर डिस्प्यूट, हरियाणा और punjab का कैपिटल डिस्प्यूट, हरियाणा और punjab का बॉर्डर डिस्प्यूट, ये अभी भी चलता आ रहा है। आज भी ये माना जाता है कि कुछ एरिया जो सदर्न punjab का, जिसको आप फजलिका वाला एरिया देखेंगे, जो बरनाला वाला जो एरिया देखेंगे, वो ये माना जाता है कि वो जाना चाहिए था हरियाणा के पास, और ऐसे ही जो अम्बाला वाला एरिया हरियाणा में वो जाना चाहिए था punjab के पास। तो ये क्राइसिस अभी तक चल रही है। इनफैक्ट सबसे बड़ी क्राइसिस तो आती है एक कॉमन कैपिटल की, कि अभी तक punjab को अपनी एक कैपिटल नहीं मिली। चंडीगढ़ एक यूटी की तरह उसको यूज़ कर रही है, चंडीगढ़ में punjab गवर्नमेंट की जुरिस्डिक्शन नहीं लगता। इनफैक्ट दोनों स्टेट्स का एक कंबाइंड हाई कोर्ट है। तो ये बड़ी प्रॉब्लम है कि ये जो डिस्प्यूट है ये टाइम टू टाइम इलेक्शंस के टाइम उठता रहता है। देखो अब इसका कुछ फाइनल सॉल्यूशन नहीं आएगा, अब जैसा हो गया था वैसा ही रहेगा। फर्दर कोई भी स्टेट अपनी एरिया को एक दूसरे को नहीं देगी, ना हरियाणा नॉर्दर्न स्पीकिंग अम्बाला वाला जो एरिया है वो punjab को देगा, और ना punjab फिरोज, ना punjab फजलिका वाला जो एरिया है वो हरियाणा को देगा। तो यहाँ पे बात यह आ जाती है कि ये सिर्फ अब एक पॉलिटिकल ग्राउंड्स रह गए हैं बार बार इलेक्शन के टाइम उठाने के। हमें ये पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली क्या मैटर है। देखो अभी जो बोन ऑफ कंटेंशन है वो दोनों स्टेट्स के बीच में चंडीगढ़ है। दूसरी बात water sharing dispute, Sutlej Yamuna का जो डिस्प्यूट है वो भी बार बार आता रहता है। देन उसके बाद punjabi स्पीकिंग करनाल, हिसार, फतेहाबाद, सिरसा वाले जो एरिया हैं वो क्योंकि हरियाणा के पास है, punjab उन्हें डिमांड करता रहता है कि हमारे एरियाज हैं। इसी तरह से नालागढ़, ऊना, कांगड़ा वाले एरियाज जो चले गए वो हिमाचल के पास चले गए, punjab का कहना है वो हमारे एरियाज थे। Punjab का अभी भी अपने हाइडल प्रोजेक्ट्स पे कंट्रोल नहीं है। भाखड़ा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड जो है वो भाखड़ा नंगल डैम को ऑपरेट करता है, punjab गवर्नमेंट ऑपरेट नहीं कर पाती है। साथ ही साथ ये जो रिवर वाटर डिस्प्यूट्स हैं दोनों स्टेट्स के बीच में, ये टाइम टू टाइम इलेक्शन के टाइम में रेज होते रहते हैं और इसका अभी तक कोई परमानेंट सॉल्यूशन नहीं आया। Punjab हाई कोर्ट भी एक बड़ी प्रॉब्लम लेके आता है कि दोनों स्टेट का कॉमन हाई कोर्ट है। इनफैक्ट ये भी कहा गया था कि हरियाणा जो है वो एक अपनी अलग कैपिटल स्टैब्लिश कर लेगा and over the time Chandigarh जो है वो punjab को दे दिया जाएगा, लेकिन हरियाणा ने अपनी कैपिटल जो है वो शिफ्ट नहीं की कंप्लीटली। पंचकुला उसने एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल तो बनाई लेकिन लेजिस्लेटिव कैपिटल उसने नहीं बनाई। तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है कि दोनों स्टेट्स एक कॉमन कैपिटल शेयर कर रही हैं, कैपिटल पे दोनों स्टेट्स का ही कंट्रोल नहीं है, यहाँ पे उसको यूटी की तरह रखा गया और सेंट्रल सेंटर जो है उसको कंट्रोल करती है।
सबसे बड़ी बात, चंडीगढ़ में Punjab ऑफिशियल लैंग्वेज की तरह नहीं देखी जाती, ये भी Punjab स्टेट का एक बड़ा कंटेंशन रहा है। तो यहाँ पे ये कहा जाता है कि हम Punjabi की जो राइटफुल लैंग्वेज है उसको डिनाई कर दिया जाता है। चंडीगढ़ में डिसीजन मेकिंग सेंट्रल गवर्नमेंट की होती है, चंडीगढ़ में ऑफिसर्स पे कंट्रोल सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है, चंडीगढ़ में एक लेफ्टिनेंट गवर्नर बैठते हैं जो पूरे चंडीगढ़ के इश्यूज़ को मैनेज करते हैं और सीधा सेंटर को रिपोर्ट करते हैं। तो ये हमेशा से कहता है Punjab की हमें एक इंडिपेंडेंट प्रॉपर कैपिटल चाहिए और जो कि चंडीगढ़ हमारे लिए एकदम एकदम प्रॉपर कैपिटल है, हम उसको आगे लेके कंटिन्यू कर सकते हैं। बट क्योंकि दोनों स्टेट्स के बीच में डिस्प्यूट अभी तक चलता आ रहा है, इसलिए कैपिटल का जो डिवीजन है वो फाइनली नहीं हो पाया। और इसी के चलते यही चीज़ जाते जाते लेट संत हर, हर, हरचरण सिंह हरचंद सिंह सॉरी जिनको आप संत लोंगोवाल के नाम से भी जानते हैं, इन्होंने भी ये बात बोली थी कि Punjab जो है ये Punjab के लिए नहीं क्रिएट किया गया था। इन्होंने तो जाते जाते ये कहा कि सबसे पहले हरियाणा बनाया, फिर हिमाचल बनाया, फिर जो एरिया बचा वो Punjab को दे दिया। ये कंटेंशन था कि गवर्नमेंट ने 1966-67 में जब स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन किया तो Punjab की डिमांड्स को फिर भी आगे नहीं रखा, Punjab को सबसे लास्ट में जो एरिया बचा वो दे दिया गया। आप देखेंगे लोंगोवाल फेमस है लोंगोवाल राजीव पैक्ट के लिए, ये वही पैक्ट है जो फाइनली आनंदपुर साहिब रेजोल्यूशन को इम्प्लीमेंट करने के लिए लाया गया था, लेकिन कभी भी ठीक से इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। और Punjab की जो क्राइसिस है वो हमने 87 से 91 के बीच में एकदम पीक पे देखी, खालिस्तान की डिमांड देखी, Punjab में पाकिस्तान का इंट्रूजन देखा और साथ ही साथ बहुत ज़्यादा वॉयलेंस और टेररिज्म हमने देखा। तो ये एक बड़ा मैटर है जो टाइम टू टाइम बार बार उठाया जाता है। जैसे इस बार punjabi suba movement उठाया, कभी सतलुज यमुना का जो डिस्प्यूट है, वाटर डिस्प्यूट है, वो उठा लिया जाता है। तो इस तरह के डिस्प्यूट्स बार बार आगे आते रहते हैं। इसका एक पीसफुल रेजोल्यूशन होना बहुत नेसेसरी है, क्योंकि ये इसके पॉलिटिकल डायमेंशन जो होते हैं वो बहुत गलत होते हैं, रिपरकशंस बहुत गलत होते हैं इंडियन स्टेट की सिक्योरिटी के लिए। और पाकिस्तान को इसी तरह के ब्रीडिंग ब्रीडिंग ग्राउंड्स चाहिए होते हैं कि कहाँ पे लोग नाखुश हैं भारत में, चलो उनको चल के भड़काते हैं और भारत के अगेंस्ट खड़ा करते हैं। तो इस तरह के और वीडियोस मैं लाता रहूँगा जो हमारे exam पॉइंट ऑफ व्यू से, नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहती हैं। UPSC IAS pre cum mains के स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल हैं फ्लैट फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट के साथ। study I Q dot com से या हमारी ऐप से परचेज कर सकते हैं। मिलते हैं अगले ऐसे किसी सेशन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.